नमस्कार बचवा लोग, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से SSC Adda247 पर। और बज चुके हैं सुबह के 9, नवदीप सर आ चुके हैं आपके साथ लाइव। और एक बात बताइए, कल के प्रोग्राम में आया मजा? आप लोगों ने तो वैसे भी देखा होगा रील्स के माध्यम से, शॉर्ट्स के माध्यम से, और इतने सारे बढ़िया तरीके के जो एक्टर्स थे उन एक्टर्स को रखा गया है एसएससी की इस वेब सीरीज में। और आप लोगों ने देखा ही होगा कि कितने बड़े संघर्ष की कहानी है ये, हमारी आपकी सबकी कहानी है जो एसएससी के थ्रू गया हो। ये बात आप मान लीजिए, अगर आप ये समझते हैं कि ये एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन या इसका जो भी फुल फॉर्म हो, एसएससी हमारी कहानी नहीं है, तो इसका मतलब आप गलत हैं। एसएससी हमारी कहानी है। हम हर कोई उस दौर से जरूर गुजरता है जिस दौर पे वो कहानी पूरी तरीके से वेब सीरीज में दिखाई गई है। तो आप लोगों को इंतजार है ना 12 अक्टूबर का? जल्दी से बताओ, जल्दी बताइए, इंतजार है 12 अक्टूबर का या नहीं है? फटाफट बताइए। बिल्कुल है। तो 12 अक्टूबर के इंतजार में और पहला एपिसोड जो लाइव होगा उसको देख करके आप सभी लोगों को मजा आएगा और बहुत सारी चीजें आपको जानने को मिलेंगी हमारे इस जर्नी के बारे में, जो जर्नी हम लोग करते हैं। मंडे से आपकी टॉपिक वाइज क्लास शुरू होने वाली है। कल नहीं हो पाई, कल के ना हो पाने के पीछे वजह तो आप लोग जानते ही हैं, क्योंकि कल आप लोगों से मुलाकात हुई थी, बहुत सारे स्टूडेंट्स आए थे यार, और बहुत सारे स्टूडेंट्स आए और उन्होंने पहचाना, मैं नवदीप सर है ना, आप हिस्ट्री पढ़ाते हैं ना, ज्योग्राफी पढ़ाते हैं ना, पॉलिटी पढ़ाते हैं ना, इकोनॉमिक्स पढ़ाते हैं ना। मैं हाँ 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 वही हूँ मैं, ठीक है। सो सेल्फी लेने का दौर और बाकी सारी चीजें लगी रही कल, बड़ा बढ़िया लगा मुझे, है ना। सो, सभी को एक बार फिर से नमस्कार, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब। और श्याम है ना, छवि, आशुतोष और official fitness academy, Yash and Amit है ना, नंदी, सभी को सभी को बहुत बहुत नमस्कार। श्रद्धा, मीना, अफसू। चलो आगे चलें। तो आगे चल करके दोस्तों सबसे पहले आपको ये इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं कि अगर नहीं किए हो अभी तक अड्डा ऐप डाउनलोड तो फटाफट डाउनलोड कर लो। देखो, ऐप डाउनलोड करने के लिए जो लोग हमारे सेशन को लाइव देख रहे हैं तो वो कमेंट सेक्शन में पहली लिंक से डाउनलोड कर लें, ब्लू कलर की लिंक लगी होगी कमेंट में पहली वाली। और जो लोग रिकॉर्डिंग देख रहे हैं हमारे सेशन की, वो लोग तो डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं और डिस्क्रिप्शन के अंदर जा करके उसमें से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें मिलेंगे बहुत सारे premium study material, current affairs, job के अलर्ट, डेली के क्विज, सब्जेक्ट वाइज क्विज। और ये जो सब कुछ हम कह रहे हैं ना आपसे, ये सब कुछ फ्री है।
कंप्लीटली फ्री है ये, तो इसके लिए आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं। प्रीमियम स्टडी मटेरियल है पूरी तरह से फ्री और प्रीमियम स्टडी मटेरियल आपको आपके मोबाइल पर मिलेगा ऐप के अंदर। बाकी अपने प्रश्न पूछने के लिए, पीडीएफ वगैरह के लिए आप ऐप के अंदर ही होम पेज पर जाकर के कम्युनिटी को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें एक्सप्लोर ग्रुप का ऑप्शन होगा और अंदर एक ग्रुप होगा जिसका नाम है जीएस बाई नवदीप सर। तो GS by Navdeep sir group को ज्वाइन कर लीजिएगा और काम हो जाएगा। फिर चले फिर आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ करके दोस्तों हम लोग इससे पहले कि शुरू करें तुरंत सब्सक्राइब कर लो SSC Adda247 को। और अब आते हैं हमारे पहले प्रश्न की ओर। ये बताइए कौन से राज्य में भारत की सबसे लंबी तटरेखा है? बताओ बताओ। अरे रेगुलर ही क्लास लेते हैं बाबू, सिर्फ कल क्लास नहीं हुई थी। ये बताइए कौन से राज्य में भारत की सबसे लंबी तटरेखा है? वैसे राज्य और यूनियन टेरिटरीज को मिला लिया जाए तो सबसे लंबी तटरेखा तो अंडमान और निकोबार की है, है ना। अंडमान और निकोबार की जो तटरेखा है, यानी समुद्र के साथ जो इसकी सीमा है, वो समुद्र के साथ वाली सीमा उन्नीस सौ बासठ किलोमीटर की है। और अगर राज्यों की बात की जाए तो राज्यों में गुजरात नंबर वन में आता है, क्योंकि गुजरात की जो सीमा है वो बारह सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर की है। तो इस तरह से गुजरात राज्यों में टॉप पर है और अंडमान एवं निकोबार केंद्र शासित प्रदेशों में टॉप पर है। लेकिन अब बताइए, ना तो इन अंडमान और निकोबार ऑप्शन में, ना तो गुजरात ऑप्शन में, तो सही क्या होगा भैया? महाराष्ट्र होगा, गोवा होगा, आंध्र प्रदेश होगा कि तमिलनाडु? और हम देख पा रहे हैं कि आंध्र प्रदेश पर आंसर हमारे स्टूडेंट्स दे रहे हैं। सही आंसर होगा इसका आंध्र प्रदेश। 974 किलोमीटर की है ना, 973.7 किलोमीटर की इसकी टोटल कोस्ट लाइन है। अच्छा एक काम करते हैं, डेटा दिखा देते हैं, तो डेटा देख करके आपको वैसे ही मजा आ जाएगा। ये देखो, अब यहां पर ध्यान देना शुरू करिए आप। अब महाराष्ट्र की कोस्ट लाइन को उतना लंबा मत मानिए जितनी लंबी आंध्र प्रदेश की कोस्ट लाइन है। उसके पीछे वजह बता देता हूं मैं क्यों। आप एक बार देखो और मैप देख करके आपको अपने आप अंदाजा होगा। आप खुद ही देखेंगे तो आपको पता चलेगा। यहां जी, अब आप इस मैप को देख करके अंदाजा लगाइए, आपको लग रहा होगा कि सर जो बातें आप कर रहे थे वो क्या हैं। ये देखिए आंध्र प्रदेश की कोस्ट लाइन देखिए, आंध्र प्रदेश की कोस्ट लाइन यहां से इतनी लंबी है, जबकि महाराष्ट्र की कोस्ट लाइन अपेक्षाकृत काफी छोटी है। महाराष्ट्र की जो कोस्ट लाइन है वो लगभग आपको मिलेगी छह सौ बावन किलोमीटर के आसपास, जबकि वहीं आंध्र प्रदेश की देखिए तो नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात किलोमीटर की कोस्ट लाइन। अब ऐसे याद रहेगा ना, ये वाला जो पॉइंट है, ये वाले पॉइंट से आप ऐसे याद रखिए, गुजरात की बारह सौ चौदह दशमलव सात, आंध्र प्रदेश की नौ सौ तिहत्तर दशमलव सात, तमिलनाडु की नौ सौ छह दशमलव नौ, महाराष्ट्र, केरल, उड़ीसा, कर्नाटक और बाकी सब तो है ही। फिलहाल देखिए लक्षद्वीप की सबसे छोटी एक सौ बत्तीस किलोमीटर की और अंडमान एवं निकोबार की सबसे लंबी उन्नीस सौ बासठ किलोमीटर की। आगे बढ़े तो नेक्स्ट प्रश्न है, जीएसटी परिषद की अध्यक्षता कौन करता है?
हाँ जियोग्राफी का जो हाँ जियोग्राफी का जो थ्योरी वाला पार्ट है वो मंडे से शुरू करेंगे। मंडे जानते ही हो, भगवान शिव का दिन है और वहीं से शुरुआत होगी। ठीक है अर्नव, तो टेंशन मत लो, मंडे से हम लोग शुरू करेंगे जियोग्राफी की थ्योरी वाला पोर्शन। चलो अब बताओ जल्दी से, जीएसटी परिषद की अध्यक्षता कौन करता है? और ये बहुत सिंपल सा प्रश्न, ये कई बार हम आपसे पूछ भी चुके हैं, कम से कम तीन चार बार, तो आपको जल्दी से बता देना है कि हाँ सर, फाइनेंस मिनिस्टर जो होते हैं वो जीएसटी परिषद की अध्यक्षता करते हैं। एक बार जल्दी से रिवाइज कर लिया जाए जीएसटी के बारे में, तो आप जानते हैं कि जीएसटी को लाया गया था कौन से संविधान संशोधन से, तो ये भी याद रखिएगा एक सौ एकवां संविधान संशोधन एक्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया था सन 2016 में। और आप सभी लोग जानते हैं कि इसके तहत आर्टिकल दो सौ उन्यासी बात करता है हमारे जीएसटी के बारे में। एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम लागू हुआ था 1 जुलाई सन 2017 में, इसीलिए 1 जुलाई को हम लोग जीएसटी डे मनाते हैं। हालांकि 1 जुलाई को बहुत सारे दिन मनाए जाते हैं। 1 जुलाई को एसबीआई डे भी होता है, इंडियन पोस्टल वर्कर्स डे भी होता है, नेशनल डॉक्टर्स डे भी होता है, institute of chartered accountants of India day भी होता है और जीएसटी डे भी होता है। तो चार पांच दिन एक ही जुलाई को होते हैं, याद रखोगे। चलो अब एक बात बताओ, सेशन को शेयर कौन करेगा, लोगों तक कौन पहुंचाएगा? और इतने कम लोगों में क्लास चलाऊंगा मैं, मैं बंद कर दूंगा ये क्लासेस, मैं सही बता रहा हूं आपको, अगर आप इतने कम लोग रहोगे तो। बताओ जल्दी से, अप्रत्यक्ष कर केंद्र सरकार के द्वारा वसूला जाता हो। देखो एक बात बता दें, अप्रत्यक्ष कर अब हो गए हैं सारे इकट्ठा, और इसी की चर्चा हम लोगों ने पहले की थी कि जो जीएसटी है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ये सभी अप्रत्यक्ष करों को इकट्ठा कर चुका है। सभी इनडायरेक्ट टैक्स इसी के अंदर हैं। किसके अंदर हैं? सभी इनडायरेक्ट टैक्स जो हैं, सभी इनडायरेक्ट टैक्स जीएसटी के अंदर आ गए हैं। आगे चलो तो ये बताओ, भारत में मौद्रिक नीति किसके द्वारा बनाई जाती है? ठीक है ना, जल्दी से बताओ, भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? अच्छा, मौद्रिक नीति का काम क्या है पता है आपको? मॉनेटरी पॉलिसी का काम यह है कि प्राइस को स्टेबल रखना। क्या करना? प्राइस को स्टेबल रखना, और प्राइस को स्टेबल रखने के साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ देना। इकोनॉमिक ग्रोथ का क्या मतलब होता है? इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब होता है आर्थिक विकास, आर्थिक वृद्धि। तो प्राइस को स्टेबल रखना, इकोनॉमिक ग्रोथ देना, यही तो मॉनेटरी पॉलिसी का मुख्य उद्देश्य है ना। समझ गए आप? तो सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, एसबीआई करेगी, विभिन्न बैंक करेंगे कि आरबीआई करेगा ये काम? तो बिल्कुल सही बात है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ये काम करेगा। और आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है ना, इसका निर्माण किया गया था सन 2016 में। मौद्रिक नीति समिति बनाई गई सन 2016 में, जिसमें टोटल छह सदस्य होते हैं और छह सदस्यों में से एक होते हैं गवर्नर भी, मतलब इसी में एक गवर्नर भी होते हैं।
एक गवर्नर इनका हिस्सा होते हैं। तो यूं समझो कि पांच सदस्य प्लस एक गवर्नर, तो टोटल मिलाकर के कितने सदस्य हुए? छह सदस्य हुए। अच्छा, भारत के आरबीआई के गवर्नर इस समय पर कौन है, जल्दी से बताओ। आशु सर का जहरीला ट्रिक, भाई साहब क्या नाम लिख करके आते हो यार आप लोग, मतलब ये कौन सा नाम है आपके लिए? आशु सर का जहरीला ट्रिक, आशु सर, आशुतोष सर ने नाम पढ़ा है तुम्हारा। <laughs> चलो आगे चलते हैं। तो आगे चल करके दोस्तों अगली चर्चा अगले प्रश्न के साथ। ये बताइए जल्दी से कि इंटर स्टेट काउंसिल कौन से कमेटी द्वारा रिकमेंड करने पर, है ना, इंटर स्टेट काउंसिल जो है वो कौन से कमेटी द्वारा रिकमेंड करने पर स्थापित की गई थी? अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? अब अंतर्राज्यीय समिति जो है ना वो किसकी समिति पे सिफारिश पे किया गया था? तो सरकारिया आयोग के। अब आप में से सभी लोग ये जानते हैं कि जस्टिस सरकारिया थे, उन्हीं की समिति में अध्यक्षता उन्हीं के द्वारा की गई। अच्छा, उनकी ही समिति, उन्हीं के द्वारा अध्यक्षता, और उन्होंने कहा कि अंतर्राज्यीय परिषदें होनी चाहिए ताकि राज्यों और राज्यों के बीच के मसले को थोड़ा हल किया जा सके, सरल बनाया जा सके, ये भी तो जरूरी है। अच्छा, मैं एक बात बताओ, रेपो दर, रिवर्स रेपो दर, बैंक दर का निर्धारण कौन करता है? सेबी करता है, नाबार्ड करता है, रिजर्व बैंक करता है कि एसबीआई करता है? रेपो दर, रिवर्स रेपो दर, बैंक दर, इन सभी का निर्धारण कौन करता है? तो देखो ये सब कुछ मॉनेटरी पॉलिसी का हिस्सा है। किसका हिस्सा है ये? याद रखिएगा, मॉनेटरी पॉलिसी का हिस्सा है। तो ये जो मॉनेटरी पॉलिसी का हिस्सा है ना, इनका निर्धारण करता है reserve bank of India, RBI. कौन करता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है। चलो अब आगे बढ़ा जाए। ये बताइए जल्दी से, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रवाल द्वीप है? प्रवाल द्वीप का मतलब कि इसमें प्रवाल भित्तियों से बना हुआ द्वीप है, कोरल आइलैंड। होता क्या है, समुद्र के अंदर की जो चट्टानें होती हैं जिनमें आमतौर पर रत्न पाए जाते हैं, वो कोरल चट्टानें होती हैं। कोरल वैसे तो मूंगा होता है ना, आप लोग जानते होंगे, मूंगा सुने हो? मूंगा ध्यान दिया है कभी? हाँ, तो कोरल क्या होता है? कोरल मूंगा होता है। चलो तो देखो देखो यहां पे प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे, हमसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि ये बताओ बाबू कोरल आइलैंड क्या होता है, कौन सा है इसमें से कोरल आइलैंड? तो एक बात बताएं आपको, सही आंसर हो जाएगा इसका लक्षद्वीप। लक्षद्वीप में पाए जाते हैं बहुत तरह के रत्न, तो लक्षद्वीप हो गया हमारा कोरल आइलैंड, यानी कि प्रवाल भित्तियों से बना हुआ द्वीप जिसके अंदर कई सारे तरह के रत्न पाए जाते हैं। और वैसे तो कोरल पाया ही जाता है, मूंगा है, फिर मोती है एवं अन्य रत्न पाए जाते हैं। तो रत्नों के निकलने वाली चट्टानों को कोरल रीफ कहते हैं। जैसे पूरी दुनिया में सबसे बड़ी कोरल रीफ है जिसे कहा जाता है the great barrier reef. आप लोगों ने सुना है इसका नाम? अगर कोई बता दे मुझे जल्दी से कि ग्रेट बैरियर रीफ कहां पर स्थित है तो बताओ।
आर्टिस्ट खीरू कह रहे हैं कि सर झारखंड में कभी सेमिनार नहीं होगा, हमें आपसे मिलना है। अरे बाबू मिल सकते हो आप हमसे, अभी तो फिलहाल गुड़गांव में है, जब झारखंड में सेमिनार होगा ना तो पक्का ही आपको पता चल जाएगा। चलो, है ना। <coughs> तो देखो ग्रेट बैरियर रीफ कहां स्थित है? तो ग्रेट बैरियर रीफ बाबू याद रखना ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। कहां है? ऑस्ट्रेलिया में। अच्छा, इसके अलावा देखो लक्षद्वीप में कितने टोटल 36 द्वीप हुआ करते थे और ये 36 द्वीपों में से 35 ही बचे हैं। एक द्वीप समुद्र के कटाव की वजह से, समुद्र के कटाव की वजह से बह गया। समुद्र के कटाव के कारण, है ना, समुद्र के कटाव के कारण खत्म हो गया। अब बताइए उस द्वीप का नाम क्या है जो समुद्र के कटाव के दौरान लक्षद्वीप में खत्म हुआ है? आप में से जो बता दे मजा आ जाएगा। ठीक है, ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया में है, बहुत अच्छे। चलो आगे चल करके ये बताइए कौन सा प्राचीन बंदरगाह मालाबार तट पर स्थित है? बैरीगाजा, मुजिरिस, ताम्रलिप्ति या पालूर? बताओ बताओ। देखो एकदम सही उत्तर देना है इसका। हाँ हाँ, जयपुर, रांची, हैदराबाद और आने वाले समय में अन्य सभी जगहें भी हमारे टारगेट में ही हैं। चलो जल्दी से बताओ, <clears throat> जल्दी से जल्दी से। ठीक है, जोधपुर तो आएंगे बाबू, जोधपुर जब आएंगे ना तो हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट के माध्यम से, हमारे टेलीग्राम अकाउंट के माध्यम से हम सबको बताएंगे और सब स्टूडेंटों से मुलाकात भी करेंगे जब जब जोधपुर आएंगे तो। <laughs> और जोधपुर जल्दी ही आएंगे, हो सकता है अगले ही महीने आए, पर आएंगे अवश्य। तो कौन सा प्राचीन बंदरगाह मालाबार तट पर स्थित है? याद रखिएगा बैरीगाजा है, मुजिरिस है, ताम्रलिप्ति है या पालूर है, और इसका सही आंसर हो जाएगा मुजिरिस। मुजिरिस जो है ये स्थित है कहां पर? केरल वाले तट पर। अच्छा, ताम्रलिप्ति जो है ये मौर्य साम्राज्य के समय पर बड़ा महत्वपूर्ण पोर्ट हुआ करता था। कौन से साम्राज्य के समय पर? मौर्य साम्राज्य के समय पर। तो ये बात भी याद रखिएगा, ताम्रलिप्ति कहाँ है? तो ताम्रलिप्ति के बारे में भी ये चर्चा आपको कई बार करने को मिलेगी। ये है बंगाल में। कहाँ है बाबू? बंगाल में। आगे चले, एक और प्रश्न। ठीक है, एक और प्रश्न है, बताओ बताओ, निम्नलिखित में से कौन सा एक राष्ट्रीयकृत बैंक नहीं है? राष्ट्रीयकृत का मतलब सरकारी नहीं है, बताइए। हाँ, फरहाद कह रहे हैं कि सर मैं गांव आ गया था इसलिए आपसे मिलने नहीं आ पाया। कोई बात नहीं, अगली बार। अब यहीं अगर दिल्ली में रहते हो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, कभी भी आ सकते हो गुड़गांव में हमसे मिलने के लिए। हमारे ऑफिस में स्टूडेंट्स हमेशा आते रहते हैं और मुलाकात करते रहते हैं हमसे। चलिए बताइए जल्दी से, अब कौन सा राष्ट्रीयकृत बैंक नहीं है? साउथ इंडियन बैंक नहीं है, सिंडिकेट बैंक नहीं है, केनरा नहीं है कि विजया नहीं है। अब आप सभी को पता है, है ना? सभी को क्या पता है? सभी को पता है कि साउथ इंडियन बैंक जो है साउथ इंडियन सरकारी बैंक तो ना है। सिंडिकेट अब आजकल इंडियन बैंक का हिस्सा हो गया, सिंडिकेट के सिंडियन सिंडिकेट इंडियन बैंक का हिस्सा नहीं हुआ, सिंडिकेट केनरा बैंक का हिस्सा हुआ है। तो सिंडिकेट अब केनरा में शामिल हो गया है और यही लिखा ही हुआ है ना केनरा, तो सिंडिकेट अब केनरा का हिस्सा है। और विजया बैंक कौन से बैंक में मर्ज हुआ है, एक बार जल्दी से बताइए। चलो आगे चलें, बताओ जल्दी से, जर्मन की प्रथम महिला चांसलर कौन हुआ करती थी? Angela Merkel, Helmut Kohl, Willy Brandt या एंजेला मर्केल? ठीक है ना, जल्दी से बताइए कौन हुआ करती थी first female chancellor of Germany. देखो जर्मनी में क्या है ना, जर्मनी में वैसे भी फीमेल चांस, मतलब जर्मनी में जो सिस्टम है ना वो प्रधानमंत्री राष्ट्रपति की जगह ये चांसलर वाला है। चांसलर जैसे यूनिवर्सिटी में नहीं होते थे हमारे, हम आरजीपीवी में पढ़ा करते थे, तो आरजीपीवी में हमारे एक आरजीपीवी के चांसलर हुआ करते थे, उनका नाम था ए के सिंह भदौरिया। तो भदौरिया सर से एक बार मिलने का हमको सौभाग्य प्राप्त हुआ था, दूर से ही ऐसे ही है ना, बस जा करके और पैर छू करके निकल आए थे, बाकी तो <laughs> बाकी तो याद नहीं। तो चांसलर शब्द हम पहली बार तभी सुने थे, यूनिवर्सिटी में होते हैं चांसलर, मतलब चांसलर होते हैं, वाइस चांसलर होते हैं, और ये सब कहाँ होते हैं, तो ये याद रखिए यूनिवर्सिटी में होते हैं, ठीक ना है। अभी आगे बढ़े तो ये बताइए पहली महिला चांसलर कौन हुआ करती थी? तो पहली महिला चांसलर अभी थोड़े दिनों पहले ही तो हटी हैं अपने पद से, एंजेला मर्केल। क्या नाम था उनका? Angela Merkel. ये एंजेला मैकॉल से कंफ्यूज मत होइएगा, नाम की स्पेलिंग सही देखिएगा। अब आगे चलें, एक और क्वेश्चन है, ये बताइए कि इरविन डिक्लेरेशन जो 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था, इसने क्या घोषणा कर दी थी? मतलब उस समय पर वाइसरॉय हुआ करता था इरविन, और इरविन क्या कह रहा था? इरविन कह रहा था कि हम भारत को एक क्या बना देंगे, इनमें से चारों में से बताओ। इंडिपेंडेंस ऑफ प्रिंसली स्टेट यानी रियासतों की स्वतंत्रता की बात करता है इरविन का कथन या इरविन की घोषणा। शेष भारत के साथ रियासतों का कुल एकीकरण की बात करता है, भारत में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की बात करता है, या भारत के लिए एक प्रभुत्व का दर्जा, या यूं कहो कि भारत को एक उपनिवेश बनाने की बात करता है। अच्छा, आप लोगों में से बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे ना कि सर उपनिवेश या डोमिनियन क्या होता है। अच्छा, वैसे अगर पढ़ने जाओ तो इंग्लिश में एक शब्द होता है डोमिनेट करना, डोमिनेट करना ना, डोमिनेंस बनाना। जैसे किसी के ऊपर तुम्हारा डोमिनेंस है, किसी को आप डोमिनेट करते हैं, तो किसी को आप डोमिनेट करें, किसी के ऊपर आपका डोमिनेंस हो, इसका मतलब यह है कि आप उसके ऊपर अपना अधिकार जमा के रखे हुए हैं। ऐसा ही ब्रिटिश चाहते थे भारत में। ब्रिटिश लोग भारत में चाहते थे कि गवर्नर जनरल ब्रिटिश द्वारा नियुक्त हो, भारत की जनता भारत का प्रधानमंत्री चुन ले, पर भारत का प्रधानमंत्री जो चुना गया है भारत की जनता के द्वारा, वो शपथ लेगा ब्रिटेन की तरफ से नियुक्त गवर्नर जनरल के सामने। यह व्यवस्था थी डोमिनियन का, उपनिवेश का।
लेकिन it is a pity that if the elected Prime Minister of India takes oath before the Governor General appointed by the British government. And this perhaps was not accepted by anybody. And this is why in the reaction on 31st December 1929, we demanded the Purna Swaraj in the Lahore session of Indian National Congress chaired by Mr. Jawaharlal Nehru. है ना? देखो इतनी अच्छी अंग्रेजी बोले आप लोगों के सामने, <laughs> है ना? तो देखो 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 देखो, मैं बस इतना कहना चाह रहा हूं कि ये बहुत ही ना, बहुत ही सिंपल और सोचने की बात है कि कोई क्यों चाहेगा कि उसके यहां पर अंग्रेजों का डोमिनेंस रहे या अंग्रेजों का उपनिवेश रहे। तो फिर हमने क्या किया, है ना, जैसे ऑस्ट्रेलिया है, अजय जहरीला ट्रिक, अरे बाबू तुम्हारा नाम क्या है, आशु सर का जहरीला ट्रिक, ऐसे कहने में बड़ा बेकार लग रहा है। इंग्लैंड जो है, इंग्लैंड डोमिनियन नहीं है। इंग्लैंड में क्या है, इंग्लैंड में तो वहां के राजा रानी होते हैं। अब उस राजा रानी का अधिकार अभी भी ऑस्ट्रेलिया पर है, यह है डोमिनियन, समझ गए ना। इंग्लैंड डोमिनियन नहीं है, इंग्लैंड तो वो शक्ति है जो सबको डोमिनियन के अंदर रखना चाहता है, ठीक है। तो देखो दोस्तों आगे बढ़ा जाए, 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को हमने पूर्ण स्वराज मांगा। जवाहरलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में लाहौर में रावी नदी के तट पर तिरंगा फहराया गया और कहा गया कि 26 जनवरी 1930 हमारे लिए स्वतंत्रता दिवस है और अंग्रेज कहीं जाए ना जाए, हम तो यही मानते हैं कि भारत हमारे लिए स्वतंत्र है। 1915 में दक्षिण अफ्रीका में एम्बुलेंस सेवाओं में उनके योगदान के लिए पेंशरस्ट के लॉर्ड हॉर्डिंग द्वारा कैसरे हिंद की उपाधि से किसे सम्मानित किया गया था, बताइए। एक व्यक्ति जो साउथ अफ्रीका गया तो नस्ल भेद का शिकार हो गया। एक व्यक्ति जिसे ब्रिटिश फर्स्ट क्लास के कंपार्टमेंट में से इसलिए उतार दिए क्योंकि उसका रंग ब्रिटिश लोगों के रंग से नहीं मिलता था। सोचिए कि क्या दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो आज भी रेसिस्ट हैं, जिनको यह लगता है कि हमारे चमड़ी का रंग गोरा है तो हम किसी ऐसे व्यक्ति से बेहतर हैं जिसके चमड़ी का रंग दबा हुआ है। कोई अगर हल्का सा कम कॉम्प्लेक्शन का व्यक्ति है, जो डार्क कॉम्प्लेक्शन का व्यक्ति है, वो कम मतलब लाइट कॉम्प्लेक्शन वाले से मात्र इसलिए इंफीरियर फील करे, ये तो वाहियात बातें हैं। ये अंग्रेजों के अंदर थी और इसी के खिलाफ नेटल इंडियन कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ चौरानवे में महात्मा गांधी ने की थी। महात्मा गांधी को कैसर हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया 1915 में, लेकिन 1915 में इन्हें कैसर हिंद की उपाधि से सम्मानित किया गया। 1920 में जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद इन्होंने उपाधि लौटा दी। क्या किया था? उपाधि लौटा दी। तो इन्होंने ही नहीं लौटाई थी, रविन्द्रनाथ टैगोर साहब थे, उनको भी नाइटहुड की उपाधि दी थी, तो इन्होंने वापस कर दिया था, है ना। 1920 में जब असहयोग आंदोलन शुरू किया ना, तो असहयोग आंदोलन के पहले ही उपाधि लौटा दी थी इन्होंने।
ठीक है, तो ये याद रखिएगा। आगे बढ़ा जाए, बाल गंगाधर तिलक को क्या कहा जाता है? बाल गंगाधर तिलक को कहा जाता है लोकमान्य। आप लोग तो जानते ही हो, लोकमान्य कहा जाता है। सुभाष चंद्र बोस को क्या कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता है नेताजी। जब ये हिटलर से मिले थे तो हिटलर ने इनको नेताजी कहा था। अच्छा, और तो और ये मोहम्मद इकबाल साहब कौन है? एक बात बताइए, क्या मोहम्मद इकबाल साहब वही हैं? सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलिस्तां हमारा। हम जब बचपन में, हाँ बचपन में पढ़ाई करते थे ना, तो हम पढ़ते थे कि सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसिता हमारा। गुलसिता नहीं होता, गुलिस्तां होता है। गुलिस्तां मतलब एक बुके जो <laughs> है ना, एक गुलदस्ता होता है ना, गुलिस्तां मतलब जहां पर बहुत सारे फूल हों उसको बोलते हैं। कुछ लोग इसे बाग से भी जोड़ते हैं। चलो बताइए जल्दी से, जब घाटा अधिक होता है तो कीमतों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अरे घाटा जब खूब हो गया तो कीमत बढ़ेगी कि घटेगी, ये बताइए, है ना। स्थिर रहने और प्रभाव ना पड़ने वाली तो बात ही नहीं है। अब बताओ जल्दी से, गुलिस्तां हमारा सारे जहां से अच्छा। ऑफिशियल फिटनेस एकेडमी कह रहे हैं कि सर आज स्मार्ट लग रहे हो। मैं पिछले लगभग 11-12 सालों से स्मार्ट लग रहा हूं, जब से मेरे मुहासे बंद हुए हैं आने। <laughs> मजाक कर रहा हूं दोस्त, thank you so much तारीफ करने के लिए। अगर तो तुम लड़के हो और मैं तुम्हें स्मार्ट लग रहा हूं तो थोड़ी दिक्कत है दोस्त, है ना। ये वन वे कम्युनिकेशन है आपका, टू वे नहीं है मेरी तरफ से। मैं सही बताऊं, मुझे, हाँ मुझे बिल्कुल पसंद नहीं फिर इस मामले में। <laughs> ठीक है, चलो, जब घाटा अधिक होगा तो कीमतें क्या होंगी? तो एक बात याद रखिएगा, कीमतें जो हैं, कीमतें बढ़ जाएंगी। अरे भैया घाटा ज्यादा हुआ है, कीमतें बढ़ेंगी, पैसा, महंगाई है ना। चलो आगे चलें। ये बताओ अरविंदो घोष का जन्म कलकत्ता में किस वर्ष हुआ था? 15 अगस्त 1872 को, 1972 को, 29 अक्टूबर 1765 को या 25 सितंबर 1860 को? बताओ बताओ बताओ। अरविंदो घोष का जन्म है बड़ा, अरविंदो घोष ना बड़े बेहतरीन पॉलिटिशियन हैं। हम बताते हैं आपको क्यों बेहतरीन पॉलिटिशियन हैं। अरविंदो घोष साहब वैसे तो गरम दल वाले थे, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल, अरविंदो घोष, इन सभी लोगों की विचारधारा से पूरी तरह से प्रेरित हुआ करते थे। लेकिन अरविंदो घोष साहब ने फिर उसके बाद एक काम किया जो जबरदस्त था ना। जब इनको, हाँ इनको जब पकड़ने की बात आई 1908 के आसपास, जब बाल गंगाधर तिलक, अरविंदो घोष, बिपिन चंद्रपाल, लाला लाजपत राय, तो बाल गंगाधर तिलक को पकड़ के जेल में डाल लिए थे अंग्रेज। लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्रपाल देश छोड़ करके चले गए थे। अरविंदो घोष साहब को इन्होंने पकड़ा तो अरविंदो घोष साहब चले गए पौंडीचेरी, और पौंडीचेरी में जाके इन्होंने अरविंदो आश्रम की स्थापना की और उसके बाद फिर कभी एक्टिव पॉलिटिक्स में नहीं लौटे। इनका जन्म हुआ था 15 अगस्त 1872 को, और मजेदार बात यह है कि 15 अगस्त 1947 को भारत को आजादी भी मिली।
है ना। 15 अगस्त 1947 को क्या हुआ? 15 अगस्त 1947 को भारत को आजादी मिली थी। अच्छा एक बात बताओ, ये तो खैर ठीक है कि कीमतें बढ़ती हैं, ये बताओ लोकप्रिय ढंग से भारत के तोते के नाम से किसे जाना जाता है? तानसेन को, इब्न बतूता को, अमीर खुसरो को, जियाउद्दीन बर्नी को? चलिए बताइए, बताइए जल्दी से, है ना। <laughs> Thank you, thank you so much dear students, आप लोगों के इतने प्यार के लिए, आप लोगों की इतनी मोहब्बत के लिए। हम्म, कौन है भैया हिंद का तोता जो खुद को ही हिंद का तोता कहता है? तानसेन है, इब्न बतूता है, अमीर खुसरो है कि जियाउद्दीन बर्नी? और देखो देखो देखो, ध्यान दो, तानसेन का नाम क्या हुआ करता था? तानसेन का नाम हुआ करता था रामतनु पांडे। और रामतनु पांडे किसके दरबार में हुआ करते थे? तो ये भी याद रखिएगा, रीवा के राजा रामचंद्र, है ना, रीवा के राजा रामचंद्र बघेल के दरबार में हुआ करते थे। और रामचंद्र सिंह बघेल his highness जो हैं, ये रीवा के महाराजा हुआ करते थे। रीवा कहाँ है? रीवा मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में एक रियासत है जो बघेला राजपूतों द्वारा रूल की जाती थी। फिर आता है इब्न बतूता। इब्न बतूता कहाँ से आया था? इब्न बतूता आया था मोरक्को से। और मोरक्को को क्या कहते हैं अरब में? याद रखिएगा, इनको कहा जाता है मगरिब। ये बड़ा बढ़िया प्रश्न है। मगरिब लोग कौन होते हैं? मगरिब लोग हैं मोरक्को वाले। और इब्न बतूता भारत आया तो भारत में उसने एक किताब भी लिखी थी। भारत में किताब नहीं लिखी थी। इब्न बतूता लगभग 1330 के आसपास भारत आया। उस समय पर मोहम्मद बिन तुगलक का शासन था, तो मोहम्मद बिन तुगलक ने उसको काजी बना दिया, है ना, दिल्ली में। तो फिर क्या हुआ, काजी बनाने के बाद, हाँ काजी बनाने के बाद इब्न बतूता कुछ समय तक दिल्ली में रहा। फिर 1336 के आसपास स्थापना हुई विजयनगर की। तो फिर इब्न बतूता घूमते घूमते दिल्ली सल्तनत से विजयनगर चला गया। हरिहर और बुक्का ने स्थापित किया था। फिर विजयनगर में 4 साल तक इब्न बतूता रहा और दिल्ली से ज्यादा मजा उसको विजयनगर में आया, क्योंकि जो राजा है ना, जो भारत में हिंदू राजा थे, वो इन लोगों को जब संरक्षण देते थे तो इन लोगों की आवभगत कुछ ज्यादा ही कर देते थे। अब ये प्रथा मुगलों में आई थी फिर, ठीक है। तो क्या हुआ कि यहाँ के लोकल राजाओं ने आओ भगत खूब कर दी तो बड़ा खुश हुआ, पता है आपको। और बड़ा खुश होने के बाद फिर क्या हुआ, बड़ा खुश होने के बाद इब्न बतूता मोरक्को गया और मोरक्को में फिर इसने क्या किया, मोरक्को में फिर इसने सीधे सीधे जा करके एक किताब लिखी रिहला, मोहम्मद बिन तुगलक की इंटरनेशनल बेइज्जती की थी इब्न बतूता ने। तो रिहला किताब याद रखेगा। अमीर खुसरो, अमीर खुसरो कहते हैं 7 सुल्तानों के कार्यकाल को देखने वाला, है ना, 7 सुल्तानों के कार्यकाल को देखने वाला।
सात सुल्तानों के कार्यकाल को देखने वाला ये वो व्यक्ति है। चार तो खिलजी वंश वालों को ही देखा, एक गियासुद्दीन तुगलक को देखा। जब गियासुद्दीन तुगलक की उन्नीस सौ, सॉरी, तेरह सौ पच्चीस में मृत्यु हुई थी, तब अमीर खुसरो की भी हुई थी, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। अब आपको बता दें, अमीर खुसरो जो है, अमीर खुसरो की किताब है जिसका नाम है खजाइन उल फुतुह। क्या नाम है किताब का? खजाइन उल फुतुह। और खजाइन उल फुतुह जो है, इसी को कहते हैं तारीख अलाई। क्या कहते हैं? तारीख ए अलाई। और तो और इसकी एक और किताब है अमीर खुसरो की, अमीर खुसरो की किताब है नूह सिफिर। क्या कहते हैं उस किताब को? उसको कहते हैं नूह सिफिर। तो देखिए, खजाइन उल फुतुह, तारीख है अलाई, नूह सिफिर, अमीर खुसरो की जितनी भी किताबें हैं। अमीर खुसरो एक एक्सीलेंट मिलिट्री डिप्लोमेट था, इसको कहते हैं तोता ए हिंद या कहते हैं तूती ए हिंद। तो तूती ए हिंद कहने का मतलब फारसी भाषा में और तोता ए हिंद कहने का मतलब भारतीय भाषा में, है ना। तो ये तूती हिंद कहिए, तोता हिंद कहिए, अमीर खुसरो है। और जियाउद्दीन बर्नी ने कौन सी किताब लिखी है? फिरोज शाह तुगलक के समय पर एक किताब लिखी गई है, तारीख ए फिरोज शाही। फिरोज शाही, तो ये तारीख है फिरोज शाही किसने लिखी है? ये लिखी है जियाउद्दीन बर्नी ने। आगे बढ़ें, एक और क्वेश्चन बताइए जल्दी से। यहां पर प्रश्न यह है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद वित्त आयोग की नियुक्ति का प्रावधान करता है? वित्त आयोग, वित्त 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 आयोग, जल्दी से बताओ अब दोस्तों। सेशन को एक बार शेयर कर दो अपनी तरफ से, है ना, जल्दी से मेरे ही ग्रुप पर शेयर कर दो, टेलीग्राम वगैरह में जल्दी से शेयर करो। हाँ, इनके बुक का नाम ऐसे ही होता था दोस्तों। <laughs> ठीक है, चलो बताओ जल्दी से। हाँ, तो अनुच्छेद 300, अनुच्छेद 290, 320 या 280, सीधे सीधे आते हैं 280 पे। कहां पे आ रहे हैं? हम आ रहे हैं सीधे सीधे अनुच्छेद 280 पे। सो आर्टिकल 280 जो होता है ना बाबू, याद रखिएगा, article 280 of the Indian constitution says that there should be a finance commission. अभी जो प्रेसिडेंट ने फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का गठन किया हुआ था वही चल रहा है, और फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की अध्यक्षता कौन कर रहे हैं? उनका नाम है एन के सिंह। तो एन के सिंह 15वें वित्त आयोग की अध्यक्षता कर रहे हैं। अच्छा हाँ मीनू, हमारा स्पेशल बैच है जीके के लिए, gk gs का, जो हम कंपाइल करवा रहे हैं। आ, वो बैच हम बहुत जल्दी लॉन्च करेंगे, दशहरे के दिन लॉन्च करेंगे, ठीक है। दशहरा ज्यादा दूर है क्या?
हाँ जो भी है, मतलब नवरात्रि के समय पर, दशहरे के समय पर हम ये बैच लॉन्च करेंगे, जो हमारे चारों सब्जेक्ट पढ़ाए हुए हैं वो चारों सब्जेक्ट आप कर पाएंगे। तो don't worry, वो बैच हमारे द्वारा आपके लिए रिकॉर्डेड बैच है, जो हमने रिकॉर्ड किया हुआ है, वो आप पढ़ोगे आपको पूरा का पूरा जीके क्लियर हो जाएगा। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, चारों चारों सब्जेक्ट हैं वो हम आपको, ठीक है, हाँ <coughs> बिल्कुल यो यो से मिले थे। आगे चला जाए तो एक और प्रश्न है आपके सामने रख रहे हैं, बताइए जल्दी से, संविधान के कौन से अनुच्छेद में उल्लेख किया गया है कि लोकसभा में एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष दोनों ही होने चाहिए? बताओ बताओ जल्दी से बताओ, संविधान में कौन से आर्टिकल में यह उल्लेख किया गया है? संविधान में कौन से आर्टिकल में यह उल्लेख किया गया है कि लोकसभा में एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष दोनों होने चाहिए? 93, 85, 100 या 97? 93 बिल्कुल सही। तो देखो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा आर्टिकल 93, अनुच्छेद 93, लोकसभा में एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों के होने की बात करता है। ये बताओ चीन के साथ सबसे लंबी सीमा किसकी है? अरे कितनी बार पढ़िएगा सर, अरुणाचल प्रदेश मैकमोहन लाइन के साथ चीन के साथ सबसे लंबी सीमा बनाता है, तो बात ही नहीं करनी इसके अलावा किसी और की। बस एक बात जान लो, सिक्किम में सन उन्नीस सौ सड़सठ में एक युद्ध हुआ था भारत और चीन की सेना का, इसे कहते हैं चोला इंसिडेंट। हम हमेशा बात करते हैं दोस्तों, है ना, चोला इंसिडेंट, चोला स्किर्मिश इसको कहते हैं। ये चोल वो वाला चोल नहीं है <laughs> ठीक है, ये याद रखिएगा, चोल वो वाला चोल नहीं है, हमारे तमिलनाडु वाले चोल वंश, उनकी बात नहीं कर रहे हैं हम, हम चोल इंसिडेंट की बात कर रहे हैं। ये जो इंसिडेंट हुआ था, इस इंसिडेंट में उन्नीस सौ सड़सठ में एक भारत के बहुत जाबाज मिलिट्री ऑफिसर की कहानी जरूर पढ़िएगा, अगर आप उनको पढ़ पाएं कभी तो आपके लिए यह सौभाग्य की बात होगी। लेफ्टिनेंट जनरल सगत सिंह, ये वो व्यक्ति हैं लेफ्टिनेंट जनरल सगत सिंह, जिनके बारे में भारतीय सेना आज भी उनके अप्रोच को चाइना के साथ लागू करने की बात कहती है। पता है जब अरुणाचल प्रदेश के और सिक्किम के बीच, तो हालांकि अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम के बीच में तो भूटान का क्षेत्र है, सिक्किम वाले क्षेत्र में उन्नीस सौ सड़सठ में चाइनीज सैनिक जब आगे की तरफ आ रहे थे ना, उस समय पर सिक्किम में नाथुला के आसपास पोस्टेड थे, ठीक है, और उस समय पर इन्होंने अपनी यूनिट को पीछे नहीं लिया, लड़ाई की, चाइनीजों को मारा और हराया भी। उन्नीस सौ सड़सठ में भारत और चीन के युद्ध के बारे में जरूर पढ़िए, आपको लेफ्टिनेंट जनरल सगत सिंह के बारे में पढ़ना चाहिए। कुछ ऐसे मिलिट्री कमांडर्स हैं भारत के सैन्य इतिहास में जिनको पढ़िए तो आपको समझ आता है कि इन्होंने भारत के लिए क्या-क्या किया है।
याद रखिएगा, लेफ्टिनेंट जनरल सगत सिंह आज पढ़ेंगे ना हम, हाँ तो जरूर पढ़िएगा और हमको कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि सर हमने पढ़ाई की लेफ्टिनेंट जनरल सगत सिंह जी के बारे में। चलो बताओ, खैर यहां पर कहां थे हम लोग, आगे चलें तो एक और प्रश्न है, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंदर एक मंत्रिमंडल का होना अनिवार्य है जिसका मुखिया एक प्रधानमंत्री होगा? और मुखिया प्रधानमंत्री हो, याद रखो मुखिया प्रधानमंत्री हो और मंत्रिमंडल नहीं, मंत्रिपरिषद हो। मंत्रिमंडल का होना अनिवार्य है जिसका मुखिया एक प्रधानमंत्री होगा, आर्टिकल चौहत्तर वन, ठीक है। देखो <clears throat> है ना, ये मंत्रिमंडल जो है, मंत्रिमंडल को मंत्रिपरिषद कर लीजिए। मंत्रिमंडल का मतलब होता है कैबिनेट, और यहां पर कैबिनेट की बात नहीं कर रहा वो, यहां पर वो बात कर रहा है मंत्रिपरिषद की। शायद इंग्लिश में सही लिखा होगा, रुकिए मैं पढ़ता हूं। मंत्रिपरिषद। Which article of the Constitution of India provides that there shall be a council of ministers with the Prime Minister as its head? हाँ तो फिर ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स मंत्रिपरिषद होती है, मंत्रिमंडल जो होता है वो कैबिनेट होता है, है ना। चलो विनोद आ गए दोस्त, बहुत बढ़िया, welcome. बताओ कौन है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 370 का प्रारूप तैयार करने वाला, बताओ। रविकांत जी कह रहे हैं कि सीएचएसएल डीओ पोस्ट पर सिलेक्शन मेरा हो गया है। वाह रविकांत जी, जल्दी बताइए मिठाई लेकर के कब आ रहे हैं आप अड्डा 24/7 गुड़गांव में मुझे खिलाने के लिए, जल्दी से बताइए। अब तो सिलेक्शन भी हो गया, अब दिल्ली दूर नहीं। निजामुद्दीन औलिया जी ने कहा था ना <laughs> हुनूस दिल्ली दूरस्त गयासुद्दीन तुगलक को, और मैं आज आपको कह रहा हूं कि हुनूस दिल्ली नहीं दूरस्त <laughs> दिल्ली नजदीक अस्त। चलो आओ मिठाई लेकर के खिलाओ। चलो आगे चलते हैं। देखो दोस्तों जल्दी से बताओ क्या सही आंसर हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, गोपाल स्वामी अयंगर या रघुवर दास? और सही उत्तर है गोपाल स्वामी अयंगर साहब। इन्होंने आर्टिकल 370 का ड्राफ्ट तैयार किया था। याद रखिएगा बाबा साहेब ने मना कर दिया था, बाबा साहेब अंबेडकर ने कहा नहीं, नहीं तैयार करेंगे हम कोई भी ड्राफ्ट। अब बताइए जल्दी से, भारत में संघ का निर्माण करना क्या है? यार एक तो लिखे हो चौहान और ऊपर से लिखे हो चाइना, चाइना चौहान, ऐसा कैसे होता है? हाँ ठीक है, अब जल्दी बताओ संघ का निर्माण करना। अरे संघ का निर्माण करना मतलब है कि एसोसिएशन फॉर्म करना, और एसोसिएशन फॉर्म करने की बात हम लोगों ने ऑलरेडी कर रखी है ना आर्टिकल 19(1 के अंदर। आर्टिकल 19(1 के अंदर अगर बात कर रखी है तो it's a fundamental right bro, <laughs> है ना। ये तो एक मौलिक अधिकार हो गया कि एसोसिएशन बना लो बस। हाँ इसके साथ प्रतिबंध यही है कि हथियार बंद एसोसिएशन टाइप का ना बनना चाहिए। आर्टिकल 19(3 नहीं है मनासी कदम जी, आर्टिकल 19(1) सी है, जिस पर आर्टिकल 19(4 प्रतिबंध भी लगाता है। याद रखिए, ऐसे समझिएगा, जैसे 19(1 की बात कर रहे हैं, 19(1) ए, 19(1) बी, 19(1) सी, 19(1) डी, 19(1) ई, 19(1) एफ। एफ तो चला गया, ये संपत्ति का अधिकार हुआ करता था तो इसको तो खा गए, ठीक है, और फिर है एफ के बाद जी। तो देखिएगा एफ तो है नहीं, आर्टिकल 19(1)ए पर प्रतिबंध लगाता है 19(2), 19(1)बी पर प्रतिबंध लगाता है 19(3), 19(1)सी पर प्रतिबंध लगाता है 19(4) और आर्टिकल 19(1)डी और 19(1)ई पर प्रतिबंध लगाता है 19(5) और यहां जी पर प्रतिबंध लगाता है 19(6। कहता है घूमने की स्वतंत्रता, कहता है कि कहीं पर जाकर के बस जाने की स्वतंत्रता और जीविकोपार्जन के लिए घूमने की स्वतंत्रता, ये तीनों ही एससी एसटी एरिया पे नहीं हो सकते। बहरहाल एसोसिएशन बनाने की स्वतंत्रता 19(1)सी के अंतर्गत आती है। क्लियर हो गया? ऐसे ऐसे समझना है। चलो आगे बताओ, कंडला बंदरगाह निम्नलिखित में से कौन से राज्य में स्थित है? तो कंडला बंदरगाह जो है ना, कंडला बंदरगाह याद रखिए गुजरात में स्थित है। कहां है? गुजरात में। कंडला के बारे में जब भी आप पढ़ाई करना शुरू करते हो तो एक बात जान लो, कंडला का नाम अब चेंज हो गया है और अब इसका नाम हो गया है पंडित दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट, है ना। क्या हो गया है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट। दूसरी बात जो आपको जाननी है कंडला के बारे में, कंडला सन 1965 में एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन के रूप में डेवलप किया गया था। इसका विकास हुआ था एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन के रूप में, मतलब एक ऐसी जगह बनाई जाए बंदरगाह को जहां पर कार्गो का आना, कार्गो को ले जाना सरल हो, जहां पर कस्टम के नियम कम लागू होते हों, जिससे वहां और आसपास के क्षेत्र में आराम से हम चीजों को मैनेज कर सकें। और आपको पता है, आपको पता है दूसरी बात यह भी याद रखना, 1965 में भले ही एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन बन गया हो बाबू, यहां पॉइंट आता है कि सन 2000 में हमारे पास एक पॉलिसी आई और वो पॉलिसी थी एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन पर रिलेटेड स्पेशल इकोनॉमिक जोन की पॉलिसी। और 2006 में 10 फरवरी को, याद रखिए 10 फरवरी सन 2006 में स्पेशल इकोनॉमिक जोन वाली पॉलिसी बन गई, जिसके अंतर्गत बंदरगाहों को डेवलप किया जाना था। किसको डेवलप किया जाना था? बंदरगाहों को डेवलप किया जाना था। मैं एक बात बताइए, खैर अखबार का संपादन दादा भाई नौरोजी साहब ने किया था। रश्त गुफ्तार, सोम प्रकाश, महारत्ता या संवाद कौमुदी? बताओ बताओ बताओ। स्पेशल इकोनॉमिक जोन पॉलिसी कब आई है? तो बजट में हर साल स्पेशल इकोनॉमिक जोन को ध्यान दिया जाता है और यह पॉलिसी लाई गई थी सन 2006 में बाबू। Dada Bhai Naoroji was the editor of which of the following newspapers? Hmm चलिए, तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है रस्त गुफ्तार। गुजराती में प्रकाशित हुआ था। कौन सी भाषा में? तो याद रखिएगा फारसी में नहीं था ये, ये गुजराती भाषा के सबसे पहले न्यूज़पेपर्स में से एक है। गुजराती के सबसे पहले न्यूज़पेपर्स में से एक। ये बताइए, टेस्ट ट्यूब डॉल्फिन कहां पैदा की गई सबसे पहले? कौन से शहर में? कौन से शहर में टेस्ट ट्यूब डॉल्फिन पैदा की गई है सबसे पहले? अच्छा, जिन लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया है, है ना, जिन लोगों ने लाइक नहीं किया है सेशन को, फटाफट तो लाइक कीजिए। उपाध्याय जी कह रहे हैं फिजिकल देने जा रहे हैं एसएसबी का, आशीर्वाद चाहिए। अरे भैया, भगवान का आशीर्वाद आपके साथ है, ऊपर वाले का। जाइए और फोड़ाइए, जाइए एकदम बढ़िया से। बताओ जल्दी से, सिंगापुर है, बीजिंग है, हांगकांग है कि सियोल है? अब ये टेस्ट ट्यूब मछलियां पैदा करने का काम कौन कर सकता है? चाइनीज ही कर सकते हैं क्या? <laughs> तो चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। आगे चल करके हम पाते हैं कि हांगकांग में टेस्ट ट्यूब डॉल्फिन को पैदा किया गया है। तो हांगकांग इन सब उपलब्धियों पे। अच्छा एक बात बताओ, सोचो एक बार ध्यान से कि हम लोग वैज्ञानिक को वैज्ञानिक के तौर पर देखते हैं। अब वैज्ञानिक किसी भी क्षेत्र का हो सकता है भाई, फिजिक्स में भी वैज्ञानिक होते हैं जो स्पेस रिसर्च में गए, उसके अलावा और भी वैज्ञानिक होते हैं जो बायोटेक में हैं। तो अभी बायोटेक वाले वैज्ञानिक में आप सोचिए कि आप कोई ऐसा गहन शोध कर रहे हो, एक ऐसी गहन रिसर्च कर रहे हो, इंटेंस रिसर्च, जिसमें आप टेस्ट ट्यूब डॉल्फिन पैदा करने का काम कर रहे हैं, और गांव में पता चल जाए कि ये टेस्ट ट्यूब मछलियां बना रहा है। मैं सोचो गांव वालों क्या रिएक्शन होगा, गांव वाले क्या बोलेंगे? गांव वाले <laughs> गांव वाले बोलेंगे हैं तुम मछलियां पैदा कर रहे हो, और वो भी टेस्ट ट्यूब से, मतलब मछली जो है मछली को पैदा नहीं करेगी, तुम पैदा करोगे। सोचिए गांव वाले कितना मजा लेंगे इस चीज का कि टेस्ट ट्यूब डॉल्फिन पैदा कर रहा है ये। ये मतलब साइंटिस्ट बना है तो टेस्ट ट्यूब डॉल्फिन पैदा करने के लिए साइंटिस्ट बना है। हे भगवान, बड़े मजे लिए जाते हैं यार, कुछ भी कहो। खैर दोस्तों, मैं आपको कुछ चीजें और बताना चाहता हूं, और उन कुछ चीजों में से सबसे पहली बात तो ये कि हमारा सेशन जो आप देख पा रहे हो ना अभी, हमारे इस सेशन में जहां पर आप देख पा रहे हो, ये देखो इस सेशन में यहां पहला कमेंट लगा हुआ है अड्डा ऐप को डाउनलोड करने का। एक बार जल्दी से क्लिक करो और अड्डा ऐप डाउनलोड कर लो, है ना। जल्दी से क्लिक करके इस वाले पहले वाले कमेंट में देखो, कमेंट सेक्शन में उस पर क्लिक करके अड्डा ऐप डाउनलोड कर लो। और उसके अलावा यह भी बता दें आपको, ध्यान दीजिएगा, वो ये है कि आप लोगों के लिए हमारे अड्डा 24/7 पर बहुत सारे ऐसे ऑफर्स हैं जो मिलने वाले हैं। गूगल पे बस अड्डा 24/7 लिख दीजिए, आप अपने आप ऐप के अंदर पहुंच जाएंगे। और ऐप के अंदर पहुंचने के बाद आपको करना क्या है, तो ऐप के अंदर पहुंचने के बाद आप देखिए ऑल कोर्सेस में एसएससी पर जाइए, एसएससी पर सीजीएल में चले जाइए और सीजीएल में देखिए CGL CHSL का फाउंडेशन बैच 27 अक्टूबर से आने वाला है।
देखिए, एक फाउंडेशन बैच ऑलरेडी सितंबर में आया था, अब अक्टूबर में आने वाला है। आप ये देखो, CGL CHSL का फाउंडेशन कहने का मतलब यह है कि आप ऐसी जगह पर पहुंच चुके हैं, ऐसे तैयार हो चुके हैं, कुछ भी हो सकता है। तो बाय नाउ कीजिए, कूपन कोड अप्लाई कीजिए, वाई दो सौ तिरसठ लगाइए और इंटर करिए। फिर देखिए 1655 मात्र में 12 महीने की वैलिडिटी के साथ CGL CHSL का 2023-24 का कंप्लीट बैच आपके पास लाइव है। तो देखो दोस्तों, अब यहां मैं आपको बस इतना कहना चाह रहा हूं कि अगर आप इस बैच में करते हैं एनरोल तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है, कुछ सोचने की आवश्यकता नहीं है। CGL CHSL की तैयारी करने का मतलब यह है कि आपने सारी तैयारी कर ली, ठीक है ना, सारी की सारी तैयारी कर ली। तो बस यहां पे ध्यान दीजिए, जो ऐप है वो ऐप की लिंक पर क्लिक करना है आपको, और ऐप की लिंक पर क्लिक करने के बाद ऐप के अंदर आपको एसएससी सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आप हमारे पेड कोर्सेस में माई कंटेंट पर चले जाइएगा और जब भी कोई पेड कोर्सेस परचेज करिएगा तो वाई दो सौ तिरसठ कोड लगाइएगा। जैसे ही आप ये कोड लगाएंगे आपको डिस्काउंट बढ़िया वाला मिल जाएगा, दैट इज 77%। और बाबू एक बात बताइए, ये 1540 रुपए के आसपास आपको मिलेगा ऐप के अंदर। अगर आप इसे बाहर से ऐसे ले रहे हैं गूगल पे से तो 1655 का, ऐप के अंदर से ले रहे हैं तो 1655 की जगह 1540 का। अब आप मुझे खुद ही बताइए, 12 महीने की तैयारी और 1540 रुपए फीस, कितना इजी है ना, है ना? तो बहुत इजी है, ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है। मीनू, हम बी बी बीएसएससी के लिए नहीं पढ़ा रहे हैं। बीएसएससी का मतलब क्या, बिहार एसएससी के लिए पूछ रहे हो आप? नहीं, उसके लिए अभी तो नहीं करवा रहे हैं, पर हाँ हमारा gk gs का जो कोर्स है वो कोर्स करके आप बीएसएससी के एग्जाम दे सकते हो, बिहार एसएससी का, ठीक है। तो चलो ख्याल रखो। विनोद बहुत ध्यान मत दो रमनदीप कौर कैसी हैं और आजकल क्या चल रहा है उनका, ठीक है बाबू, एकदम मेहनत करो, बढ़िया से आप एग्जाम क्वालिफाई करो, और तो और है सब ठीक है। जय हिंद, नमस्कार। मंडे से टॉपिक वाइज शुरुआत होगी, ठीक है, तो ख्याल रखो, दोपहर 3 बजे मिलते हैं।